ब्रेक के बाद आपका स्वागत हैं पिछले काफी लंगे समय से हमीरपुर शहर चोरी की वारदातों को लेकर सुर्ख्यों में रहा शहर में एक के बाद एक चोरी की घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा था जिसको लेकर स्थानी जनता के साथ पुलिस विबाग भी काफी परेशान था हमीरपुर में पुलिस ने चोरी की घटनाओं को रोकने के लिए एक अनुखा तरीका अपनाया है एसपी हमीरपुर अर्जीत सेन ने स्वय जिम्बाद संबालते हुए घर घर जाकर लोगों को जागरूप करने का काम शुरू किया पिछली काफी लंबे समय से हमीरपुर शहर चोरी की बारदातों को लेकर सुर्खियों में रहा है शहर में एक के बाद एक चोरी की घटनाओं को अन्जाम दिया गया जिसको लेकर स्थानी जंदा के साथ चात पुलिस बिभाग भी काफी परिशान है हमीरपुर पुलिस ने चोरी की घटनाओं को रोकने के लिए अनोखा तरीका अपनाया है हमीरपुर अरजित सेन ने स्वयम जिमा संभालते हुए घर घर जाकर लोगों को जागरुक करने का काम किया जा रहा है साथ ही पंपलेट भी बांटे जा रहे हैं जिसमें चोरी के साथ चात एतियात बर्तने के लिए जानकरी दी गई है हमीरपुर के स्वयम जिमा संभालते हैं जिसमें जागरुक करने का काम कर रही है यह तीमें लोगों को जहां पर्चे बांट रहे हैं बहीं चोरी को रोकने हेतों दीये जाने बले सुझाबों के बारे में भी जनता को अबगत करवा रहे हैं बहीं इस तरह पुलिस के हर घर में दस्तक दिये जाने पर लोग भी सहयोग दे रहे हैं और इस मुहिम को लोगों द्वारा भी जराहा जा रहा है इस अभ्यान को लीड कर रहे सब इंस्पेक्टर पुजा ने जानकारी देते हुए बताये कि बहें घर घर जाकर लोगों को चोरी को रोकने हेतों सुझाबों की जानकारी जनता को दे रहे हैं ये हमारे हमें पिली से अभिहां चला यह ताकि छोरिया कम यह नुको रोका जा सके हमारे बहुत जादा चोरिया हो रही कुरा कि जा गर जाके जो है कैम्पेंच ला रहा है ताकि लोगों को इस पारे में थोड़ा सा आफ वियर करवाया जा सकी कि चोड़ियों से हमने कैसे बचना है ज्यादा से ज्यादा कैश है या फिर अपनी ज्याल दिया उसको घर पर ना रखे और उसके लिए बैंक बगार का यूज करें सबसे में बात जो है CCTV के अमराज जो है उसको लगवाए घर में या सफेर कुटे इत्यादी वाले और वाहनों में जितने भी आपके गाड़िया है गाड़ी एट सक्टा में उसमें नगती ना रखे ना ही कोई जैलरी बगारा रखे तो इसके रिगार्डिंग ये अब भ्य है तो पुलिस को फोन किया जाए तो हम इस बरकार से अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है लोग भी अच्छा रिस्पॉंस कर रहे हैं और समझ रहेगी पुलिस की बात को